बिश्वा सरमा जी केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी देश के आरोग्य मंत्री मन्सुख माणविया जी डॉक्टर भारती पवार जी असम सरकार के मंत्री केशब महनता जी यहाँ उपस्तित मेडिकल जगत के सभी महानुभाव अन्य महानुभाव अलग-अलग स्थानों पर वीडियो कांफरंस से जुड़े हुए सभी महानुभाव और असम के बेरे प्यारे भाईयो और बहनों मा कामाख्यार ये पविट्रो भुमेर परा ओहो मोर होमु भाट्डी भोगनोई लोई मोर प्रुनाम आप सभी को रंगाले बिहु की बहुत बहुत शुपकामनाएं इस पावन आउसर पर असम के नौर्थ इसके हेल्थ इंफ्रस्ट्रेक्टर को आज एक नई ताकत मिली है आज नौर्थ इसको अपना पहला एम्स मिला है और असम को तीन नए मेडिकल कॉलेज मिले हैं आई आई टी गुहाटी के साथ मिलकर आदुनिक रिसर्च के लिए पान सो बेड़ वाले सुपर स्पेशालिटी अस्पताल का भी सलान्यास हुआ है और असम के लाखों लाख साथियों तक आईश्मान कार आईश्मान कार पहुंचाने का काम मिशन मोड पे शुरू हुआ है नए एम से असम के अलावा अरुनाचल प्रदेश, नागालेंड, मेगाले, मिजोराम और मनिपूर के साथियों को भी इसका बहुत लाव मिलने वाला है आरोग्य के इन सारे प्रोजेस के लिए आप सभी को नौर्थिस के सभी मेरे भाईयों बहनों को बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत चुब कामना है भाईयों और भेनों पिछले नव वर्षों में नौर्थिस्ट में कनेक्टिविटी से जुड़े इंफ्रास्टेक्टर को लेकर बहुत चर्चा हुई है आज जो भी नौर्थिस्ट आता है तो यहां के रोड, रेल, एरपोर्ट से जुड़े कारियों को देखकर प्रसमसा किये मिना रहने ही सकता है लेकिन नौर्थिस्ट में एक और इंफ्रास्टेक्टर पर बहुत तेजी से काम हुआ है और वो है सोशल इंफ्रास्टेक्टर रहने ही सकता है लेकिन नौर्थिस्ट में एक और इंफ्रास्टेक्टर पर बहुत तेजी से काम हुआ है और वो है सोशल इंफ्रास्टेक्टर यहां सिक्षा और स्वास्त की सुईधाओं का जो विस्तार हुआ है वो वाकर ही दोस्तों अभूत पुर्वा है पिछले वर्ष जब मैं डिब्रुगर आया था तो असम के अनेक जिलों में मुझे एक साथ कई अस्पतालों का सिलान्यास और उद्गाडन करने का आउसर मिला था आज एम्स और तीन मेडिकल कॉलेज आपको सौंपने का मुझे सौभाग्य मिला है बीदे वर्षों में असम में डेंटल कॉलेजों की सुविता का विविस्तार हुआ है इन सभी को नौर्थ इस्ट में लगातार बहतर होती रेल रोड कनेक्टिविटी से भी मदद मिल रही है विशेश रुप से गर्भावस्ता के दोरान महिलाओं को जो समस्या आती थी वो अब दूर हुई है इससे माता और बच्चे के जीवन पर संकट बहुत कम हुआ है आज कल एक नई बिमारी देखने को मिल रही है मैं देश में कहीं भी जाता हूँ उत्तर में, दक्षिड में, दौर्थिश में पिछले नव वर्सों में हुए विकास की चर्चा करता हूँ तो कुछ लोगों को बहुत परिशानी हो जाती है ये नई बिमारी है वो शिकायत करते हैं कि दसकों तक उन्होंने भी देश पर राज किया है उन्हें क्रेडिट को नहीं मिलता क्रेडिट के भूखे लोगों और जनता पर राज करने की भावना ने देश का बहुत अहीत किया है अरे जनता तो जनार्णन का रूप होती है इश्वर का रूप होती है पहले वाले क्रेडिट के भूखे थे इसलिए नौर्थ इस्ट उन्हें दूर लगता था एक परायपन का भाव उन्होंने प्यादा कर दिया था हम तो सेवा भाव से आपके सेवक होने की भावना से समर्पन भाव से आपकी सेवा करते रहते हैं इसलिए नौर्थ इस्ट हमें दूर भी नहीं लगता और अपने पन का भाव भी कभी भी कम नहीं होता है मुझे खुशी है कि आज नौर्थ इस्ट में लोगों ने विकास की बागडोर आगे बढ़कर खुश समाल ली है वो नौर्थ इस्ट के विकास से भारत के विकास के मंत्र को लेकर आगे बढ़ रहे हैं विकास के इस नए अंदोलन में केंद्र सरकार एक दोस्त बनकर एक सेवक बनकर एक साथी बनकर सभी रज्जों के साथ काम कर रही है आज का ये आयोजन भी इसी का एक जीता जागता उदारन है साथियों दसकों तक हमारा पुर्वोत्तर कई और चुनोत्यों से जूजता रहा है जब किसी सेक्टर में परिवारबाद, छेत्रबाद, ब्रस्टाचार और अस्थीरता की राजनिती हावी होती है तब विकात होना असंभव हो जाता है और यही हमारे हेल्थ केर सिस्टिम के साथ हुआ दिल्ली में जो एम्स हैं वो पचास के दसक में बना था देश के कौने कौने से लोग आकर दिल्ली एम्स में इलाज कराते थे लेकिन दसकों तक किसी ने ये नहीं सोचा कि देश के दूसरे हिस्सों में भी एम्स खोलने चाहिए अटल जी की जब सरकार थी तो उन्होंने पहली बार इसके लिए प्रयास शुरू किये थे लेकिन उनकी सरकार जाने के बाद फिर सब शब का ठप पड़ गया जो एम्स खोले भी गए वहां व्यवस्ताएं खस्ता हाल ही रही दो हजार चौदा के बार हमने इस सारी कमियों को दूर किया हमने बीते वर्षों में पंद्रा नए एंद पर काम शुरू किया पंद्रा इन में से अगी अधिकतर में इलाज और पढ़ाई दोनों सुविदा शुरू हो चुकी है एंद गुवाटी भी इस बात का उदारण है कि हमारी सरकार जो संकल पर लेती है उसे सिद्ध करके भी दिखाती है यह असम की जनता का प्यार है जो मुझे बार बार यहां ठींच के लिए आता है शिला न्यास के समय भी आपके प्यार ने मुझे यहां बुला लिया और आज लोकारपन के समय भी आपका प्यार बढ़ चड़ करके और वो भी बिहू के पवित्र समय यहां मुझे आने का आउसर मिल गया यह आपका प्यार ही है साथियों पहले की सरकारों की नीतियों की वज़े से हमारे हां डॉक्टरों और दूसरे मेडिकल प्रोपेशनल की बहुत कमी रही है यह कमी भारत में क्वालिटी हेल्ट सर्विस के सामने बहुत बड़ी दिवार थी इसलिए बीते नव वर्षों में हमारी सरकार ने मेडिकल इंफ्रास्रेक्चर और मेडिकल प्रोपेशनल बढ़ाने पर बड़े स्तर पर काम किया है दोहजार चौदा से पहले दस सामों में करीब देड़ सो मेडिकल कॉलेज ही बने थे पिछले नव वर्षों में हमारी सरकार में करीब तीन सो नए मेडिकल कॉलेज बने थे पिछले नव वर्षों में देश में MBBS सीटे भी दो गुनी बढ़कर एक लाग से अधिक हो चुकी है पिछले नव वर्षों में देश में मेडिकल की PG सीटों में भी 110 प्रतिशत की बड़ोत्री हुई है हमने मेडिकल सिख्षा के विस्तार के लिए नेशनल मेडिकल कमिशन की स्थापना किया है पिछडे परिवारों को बैकवर्ड फैमिलीज के बच्चे डॉक्टर बन सके इसके लिए हमने आरक्षन की स्थापना का भी विस्तार किया है दूर दराज वाले छेत्रों के बच्चे भी डॉक्टर बन सके इसलिए हमने पहली बार भारतिय भाषाओं में मेडिकल की पढ़ाई का विकल्प दिया है इस वर्ष के बजेट में देड़ सो से अधिक नर्सिंग कॉलेज खोलने का एलान भी किया गया है अगर मैं नर्सिंग की बात करो यहां भी बीते नव वर्षों में मेडिकल कॉलेज की संख्या दो गुने से अधिक हो चुकी है अभी अनेग मेडिकल कॉलेज ओपर काम चल रहा है कई नए मेडिकल कॉलेज यहां बनने जा रहे हैं बीते नव वर्षों में नौर्थ इसमें मेडिकल की सीटों की संख्यापी बढ़ करका पहले के मुकाबले दो गुनी हो चुकी है बाई और बैनों आज भारत में हेल्ट सेक्टल में इतना काम इसलिए हो रहा है क्योंकि आप सभी देश वास्यों ने 2014 में एक स्थीर और मजबुत सरकार बनाई भाजपा की सरकारों में नीती नियत और निष्ठा किसी स्वार से नहीं बल्कि राष्ट्र प्रथम देश वासी प्रथम इसी भावना से हमारी नीतियां तय होती है इसलिए हमने वोट बेंक के बजाए देश की जनता की मुश्किलों को कम करने पर फोकस किया हमने लक्ष बढ़ाया कि हमारी बेहनों को इलाज के लिए दूर ना जाना पड़े हमने तय कि कि किसी गरीब को पैसे के अभाव में अपना इलाज ना टालना पड़े हमने प्रया हमास किया कि हमारे गरीब परिवारों को भी घर के पास ही बहतर इलाज मिले साथियों कि मैं जानता हूं कि इलाज के लिए पैसे ना होना गरीब की कितनी बड़ी चिंता होती इसलिए हमारी सरकार ने पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज देने वाली आईश्मान योजना शुरू की मैं जानता हूं कि महंगी दवाईयों से गरीब और मद्दमबर्ग कितना परिशान होता है इसलिए हमारी सरकार ने नव हजार से ज़्यादा जन अउसदी केंद्र खोले इन केंद्रों पर सेंकड़ों दवाईयां सस्ते में उपलब्द कराई मैं जानता हूं हाट के ऑपरेशन में घूटने के ऑपरेशन में गरीब और मद्दमबर्ग कितना ज़्यादा खर्च हो रहा था इसलिए हमारी सरकार ने स्टैंड की कीमतों को नियंत्रिद किया नी इंप्लांट की कीमतों को नियंत्रिद किया मैं जानता हूं कि जब गरीब को डायलिसिस की जरुत होती है तो वो कितना परेशान होता है इसलिए हमारी सरकार ने हर जिले में मुक्त डायलिसिच वाली योजना शुरू की लाखों लोगों को इसका फाइदा पहुचाया मैं जानता हूँ गंबीर बिमारी का समय से पता लगना कितना जरूरी होता है इसलिए हमारी सरकार ने देश भर में डेड़ लाख से जादा हेल्ट और वेलनेस सेंटर खोले हैं वहाँ जरूरी टेस्ट की शुविदा दी है मैं जानता हूँ कि टीवी की बिमारी कितने दसकों से गरीबों के लिए बहुत बड़ी चुनोदी बड़ी हुई है इसलिए हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री टीवी मुक्त भारत योजना अभ्यान शुरू किया हमने एक बाकी दुनिया से पांच वर्थ पहले ही भारत को टीवी से मुक्त करने का लक्ष रखा है मैं जानता हूँ कि बिमारी किस तरह गरीब और मद्दम्बर के परिवार को बरबात कर देती है इसलिए हमारी सरकार ने प्रिवेंटिव हेल्थ केर पर फोकस किया बिमार हो ही नहीं बिमारी आये ही नहीं इस पर फोकस किया योग आयुरवेद फिट इंडिया अभियान चलाकर हमने लोगों की निरंतर सहथ के प्रति जागरुत किया है साथियों आज जब मैं सरकार की इन योजनाओं के सफलता देखता हूँ तो खुद को धन्य मानता हूँ कि गरीब की इतनी सेवा करने का परमात्मा ने और जनता जनारदन ने मुझे आशिरवाद दिया आजमान भारत प्रदान मंत्री जनारों के योजना आज देख के करोडों गरीबों का बहुत बड़ा संबल बनी है बीते वर्सों में आईशमान भारत योजना ने गरीबों के 80,000 करोड रुपे खर्च होने से बचाये हैं जन अवसदी केंदरों की विज़े से गरीब और मद्यमबर के 20,000 करोड रुपे खर्च होने से बचे हैं स्टेंट और नीव इंप्लांट की कीमत कम होने से गरीब और मद्यमबर के हर साल 13,000 करोड रुपे बच रहे हैं मुप्त डायलिसिस की सुविजा से भी किजिने के गरीब मरीजों के 500 करोड रुपे से ज़्यादा खर्च होने से बचे हैं आज यहां असम के करीब एक करोड से भी जादा नागरिकों को आईश्मान भारत कार देने का भ्यान भी शुरू हुआ है इस अभियान से असम के लोगों बहुत बड़ी मदद मिलने वाली है उनके पैसे बचने वाले हैं साथियो मैं अक्सर देश के कौने कौने में हमारी सरकार की योजनाओं के लाभारतियों से मुलाकात करता रहता हूँ इसमें बहुत बड़ी संध्या में हमारी माताएं बैने हमारे देश की बेटे बेटिया हमारी महलाएं शामिल होती है वो मुझे बताती है कि पहले इसकी सरकारों में और अब भाजपा सरकार के समय में स्वास्त सुविधाओं में कितना बड़ा फर्क आया है आप और हम ये जानते हैं कि जब स्वास्त की बात होती है, इलाज की बात होती है, तो हमारे हां महलाएं अक्सर पीछे रह जाती है हमारी माताओं बेनों को खुद को लगता है कि क्यों अपने इलाज पर घर का पैसा खर्च करवाएं, क्यों अपनी वज़े से दूसरों को इतनी तकलीफ दे, संसाधनों की कमी की वज़े से, आर्थी तंगी की वज़े से, जिन हालातों में देश की करोडों महलाएं रह रही उसमें उनका स्वास्त ही सबसे ज़्यादा प्रभावित था, भाजपा के नेत्रुतों वाली हमारी सरकार ने जो योजनाएं शुरू की, उसका बहुत बड़ा लाब हमारी माताओं बेहनों को महलाओं की सहत को हुआ है, स्वच्छ भारत अभ्यान के तहद बने करोडों सो उचाले ने महलाओं को बहुत सारी बिमारियों से बचाया है, उजबला योजना के तहद मिले गैस, उस गैस कनेक्शन से महलाओं को जान लेवा दुएं से मुक्ति जिलाई है, जल जिवन मिशन के तहद हर गर जल आने से करोडों महलाओं का पानी से होने वाली मिमारियों स से बचा हुआ है मिशन इंद्र धनूस ने करोडों महिलाओं का मुफ्त टिका करन करके उन्हें गंबीर बिमारी से बचाया है आईश्मान भारत योजना ने महिलाओं का अस्पिताल में पांच लाग रुपिय तक की मुफ्त इलाज का बरोचा दिया है प्रदान मंत्री मात्रों बंद्रा योजना ने महिलाओं को गर्मावस्ता के दोरान आर्थिक मदद दी है राश्टिये पोशन भियानने महिलाओं को पोश्टिक बोजन मौईया कराने में की है जब सरकार सम्मेदन जिल होती है जब गरीब के प्रती सेवा की भावना होती है तो ऐसे ही काम किया जाता है साथियों हमारी सरकार भारत के हेल्थ सेक्टर का 21 सदी की आवश्यक्ता के मताबिक आदुली करम भी कर रही है आज आईश्मान भारत डिजिटल हेल्थ मिशन से देश वाच्चों को डिजिटल हेल्थ आईटी दी जा रही है देश भर के अस्पतालों हेल्थ प्रफेशनल्स को एक प्लेटफॉर्म पर लाये जा रहा है इससे एक क्लिक पर ही देश के नागरिक का पुरा हेल्थ रिकॉर्ड उपलग्द हो जाएगा इससे अस्पतालों में इलाज की सुविदा बढ़ेगी सही डॉक्तर तक पहुंचना सरल होगा मुझे खुशी है कि इस योधना के तहट अभी तक लगवग 38 लाग 38 करोड 38 करोड डिजिटल आईडी बनाई जा चुकी है इसमें दो लाग से अधिक हेल्थ फैसिलिटी और डेट लाग से अधिक हेल्थ प्रोफेशनल बेरिफाइव हो चुके है आज इस संजिवनी भी गर बैठे बैठे उप्चार का पसंदिदा माध्यम बनती जा रही है हम सुविदा का लाब देज भर के दस करोड साथी ले चुके है इससे समय और पैसा दोनों की बचत सुनिश्चित हो रही है भाई और भेनों भारत के हेल्थ केर सिस्टिम में परिवतन का सब्चे बड़ा अधार है सबका प्रयास कोरोणा की संक्र्कार में भी हमने सबका प्रयास की ताकत देखी है दुनिया के सबते बड़े सबते सबते प्रभावी कोवीड टिका करना वियान की प्रसंद सवर्द्ण सा अध्नुनिया कर रही है हमने Made in India Vaccine मड़ाई उन्हें बहुत कम जबहे के भीतर दूर दूर तक पहुंचाया इसमें आशा वरकर आंगेन वाड़ी कायर करता प्रामरी हेल्ट केर वरकर से लेकर फार्मासिटिकल सेक्टर तक के सर साथी ने शांदर काम किया है इतना बड़ा महायगन तभी सबन होता है जब सबका प्रयास हो और सबका विश्वास हो सबका प्रयास की भावणा के साथ हमें आगे बढ़ना है आईए सबका प्रयास से स्वस्त भारत समुर्द भारत के मिशन को हम पूरी निष्टा से आगे बढ़ाए एक बार फिर एमस और मेडिकल कॉलेग के लिए असम के लोगों को मैं फिर एक बार बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और आपने जो प्यार दिखाया इतनी बड़ी तादाद में आशिरवाद देने आए आपको प्रणाम करते हुए आपका धन्यवाद करते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूँ